उत्राखन मुक्त विश्व विद्याले के सिक्षार्थियों और हेलो हलद्वानी सामुदाइक रेडियों के शोताओं को मेरा नमस्कार। सम्विधान दिवस के उपलक्ष में राजीति विभाग द्वारा आयोजित रेडियों श्रेंखला के भाग चार में मैं आरुशी और मेरी साथी डॉक्टर लता जोशी आप सभी शोताओं का स्वागत करते हैं। श्रेंखला के पूर्व भागों में हमने सम्विधान के बारे में जाना, सम्विधान दिवस के बारे में जाना, सम्विधान की विशेष्टाओं के साथ साथ सम्विधान निर्मान, सम्विधान सभा के गठन और सम्विधान की निर्मान की जो विकास यात्रा अब तक रही है उस पर चर्चा की आज इसी यात्रा को आगे बढ़ाते हुए हम इसमें आगे की कडियों को शामिल करेंगे आप इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहे जैसा कि कल का जो हमारा एपिसोड रहा है एपिसोड 3 जैसे कि यह रेफरेंस हम इसले दे रहे हैं अगर उन दोनों स कि हमने देखा जो समविधान सभा है समविधान सभा के लिए मैम ने बताया था कि निर्वाचन हुए निर्वाचन में एक बहुत ही अलग सी विचित्र परिस्थती उत्पन हो गई थी उसमें मुस्लिम लीग ने निर्वाचन में तो भाग लिया और साथी वू प्रत्याश प्रिटिश सरकार ने इस प्रक्रम पर हस्तक्षेप किया और लंदन के जो कुछ नेता लोग है जो लोग नेता उन लोगों ने भी मुस्लिम लीग का ही पक्ष सही बताया इसी प्रकार जैसे जब 9 दिसम्बर 1946 में को जब पहली समविधान की बैठक हुई तो उसमें मुस्लिम लीके जो सदस्य थे वो उसमें उपस्थित नहीं होए बीस फरवरी 1947 को ब्रिटिश सरकार ने एक और घोशना की कि जून 1948 को भारत से ब्रिटिश साशन समाप्त कर दिया जाएगा वसत्ता भारतियों को सौब दी जाएगी तब तक ये दिसम्विधान सभा सम्विधान बना करेगी कि सत्ता हस्तांतरित किया जाए या नहीं तो इसी के बाद जो है कैबिनिक मिशन योजना के द्वारा सम्विधान सभा का गठन करने का एक प्रारूप तियार किया गया हम देखते हैं कि फिर उसके बाद ना जो सत्ता हस्तांतरण है उसे जल्दी से जल्दी की जाने जल्दी से जल्दी इस काम को पूरा कर लेना चाहती थी और फिर इससे काफी चीज़ें आगे बढ़ी और इसके बाद क्योंकि उस समय जो दबाव था जो भारती जो हमारे उस समय जो नेता थे वो भी लगातार दबाव बना रहे थे आंतरीक और बाहरी परिस्तियां कुछ इस प्रकार की हो गई थी कि जैसा मैंने भी बताया कि जो सत्ता का हस्ता अंतरन था फिर वो भी जल्द से जल्द हम भारतीयों को सौब दिया जाने की बात होने लगी इसके बाद लॉड वाविल की जगा लॉड माउंट बेटन को भारत का गवर्णर जनरल बनाया गया माउंट बेटन ने कॉंग्रेस वा मुस्लिम लीग के बीच समझोता करवाया और माउंट बेटन योजना की अनुसार पंजाब वा बंगाल के समस्या वाले जो प्रांथ हैं उनका विभाजन किया जाएगा जब मुस्लिम लीग को जब पाकिस्तान मिलेगा कॉंग्रेस को शेश भारत जहां पर मुस्लिम अल्प मत थे वो वाला पार जो है वो भारत को मिलेगा भारती स्वतंतिता की अन्तिम जो योजना है उसे यही माउंट बेटन योजना कहा गया माउन्ट बेटन योजना जैसे कि हमारे उस दौरान जो हमारे भारत के गवर्नर जनरल थे उन्हीं के नाम पर इस योजना का नाम माउन्ट बेटन योजना कर दिया गया इसमें विभाजन, स्वायत्ता, दोनों रास्टों की सम्प्रभुता, अपना सम्विधान बनाने के अधिकार शामिल थे जिसमें जैसे जम्मू और कश्मीर जैसी जो हमारी रियासते थी उनको भारत या पाकिस्तान में शामिल होने का भी विकल्प दिया गया इस योजना के अनुसार जो हमारी माउन बेटन योजना है उसके अनुसार बंगाल और पंजाब की जो विधान सभाए हैं उनके सदस्यों ने बैठर की और विभाजन के लिए भी मद्दान किया गया और धार्मी का धार पर विभाजन का निर्ने लिया गया पश्चिमोतर, सीमा प्रांथ और सिलहट के जो मुसलिम बाहुले छेत्रों में जन्मत संग्रह हुआ और बलूचिस्तान और सिंध के लोगों ने भी बहुमत से पाकिस्तान में होने का मन बना लिया इस तरीके से आपने देखा कि जो अंतिम चरण था एक तरीके से हम कहेंगे तो उसमें माउंट बेटिन को गवर्णर जन्रल बना दिया गया और जो भी डिस्प्यूट चल रहा था उसको सुलजाने की कोशिस की गई और फिर उसके बाद हम देखते हैं कि 26 जुलाई 1947 को गवर्णर जन्रल ने पाकिस्तान के लिए समविधान बनाने की गोशना की और बिल्कुल भी देरी नहीं की गई बिना देरी किये इस योजना को आधार बनाकर भारत स्वतनता अधिनियम 1947 तयार किया गया और बाद में इसे 4 जुलाई को संसद में इसे पेश किया गया और 18 जुलाई को इसे साही अनुमती मिली इसके थूज दो डॉमिनियन बनाने की बाद की गई जिसमें एक डॉमिनियन भारत और दूसरा पाकिस्तान था और संविधान सभा को संविधान निर्मार से लेकर जो भी चीज़ें थी बदब संविधान सभा को बहुत जादा शक्तियां दी गई कि वो अपना संविधान अपनी इच्छा के अनुसार बनाए इस अधिनियम के तहट भारत को सिंध, बलोचिस्तान, पश्चिमी पंजाब, पूर्वी बंगाल, पश्चिमोतर, सीमा प्रांत और असम की सिलहर जिले को छोड़ कर भारत का जो सेस राजी छेत्र था वो मिला दोनों संविधान सभाओं ने अपने अपने राजी के लिए कानून बनाने की शक्ति दी गई, संविधान सभा को विधान मंडल की रूप में कारी करने की भी शक्ति दी गई थी अब हम बात करते हैं सम्विधान सभा का गठन, सम्विधान निर्माण और सम्विधान सभा की कारे प्रणाली की कुछ-कुछ जो बिंदु हैं, कुछ-कुछ जो पॉइंट्स हैं, उन पे हम बात करते हैं, पहले भी हमने कहा कि जो सम्विधान सभा की जो पहली बैठक थी, व वो दिन था सौमवार का ये बहुत महत्पूर्ण तारिक है और इसी बैठक में सचिदा नंद सीनहा को अस्थाई अध्यक्ष चुना गया और इसके बाद यानकी 9 दिसंबर को ये चीज़ हुई और फिर 11 दिसंबर को राजेंद्र प्रसाद को इस्थाई अध्यक्ष और H.C. मुखर जी को उपाध्यक्ष चुना गया 13 दिसंबर 1946 को जवाहलाल नहरु ने उद्देज सी प्रस्तावप पेश किया ये भी महत्पूर्ण घटना है समिधान निर्मान की प्रक्रियां में ये जो प्रस्तावना थी इस प्रस्तावना में भावी भारत के लिए लोगतांत् गणराजी की रूप प्रिखा दी गई इसने तैक किया कि हमारा समिधान कैसा होगा हमारा राजी कैसा होगा 22 जनवरी 1947 को समिधान सभाने इसी प्रस्ताव को स्वीकार किया बी एन राव को समिधानिक सलहकार नियुक्त किया गया प्रारूप समिधी की अध्यक्ष बियार अ 47 को हुई अब क्योंकि विभाजन हुआ तो जो सदस्य थे वो उनकी संख्या में भी अंतर आ गया क्योंकि जो पाकिस्तान की तरफ के जो हमारे सदस्य थे वो वहां चले गए और जो हमारे मेंबर्स यहां उस एरिया से चुने गए थे तो फिर उसमें काफी बदला हुआ अब हमारे जो संविधान सभा के सदस्य रह गए थे वो 299 सदस्य हो गए थे हम देखते कि जो अंबेट कर है फिर उनको बाद में बंगाल से चुना गया संविधान निर्मान का कारे पूरा होने में काफी टाइम लगा और 26 नवंबर 1949 को जो 284 सदस्य हैं उन्होंने हस्ताक्षर किया और हमारा संविधान बनकर तयार हुआ जिसके याद में ही हम क्या मना रहे हैं संविधान दिवस मना रहे हैं हाला कि संविधान जो हमारा है वो 26 जनुरी 1950 को लागू हुआ पर कुछ प्रावधान जैसे नागरिक्ता चुनाव ये सारे जो कुछ-कुछ प्रावधान थ सम्विधान सभागी पहली बैठक 9 दिसमبر 1946 को हुई और सम्विधान निर्मान की शुरुवात 13 दिसमबर 1946 को हुई और तब जवारलाल方 केória नहिरु ने उद्देら से प्रस्ताव पड़ा यही प्रस्ताव सम्विधान की रूप रिखा था और इसके आधार पे समविधान का निर्माण होना था। इसमें सामाजिक, आर्थिक, राजनितिक न्याई की बात कही गई। वहीं अभिव्यक्ति की स्वतनिता, अवसर और कानून के समक्ष समानता की गारेंटी दी गई। इस प्रस्ताओं ने समविधान सभा को मार्ग दर्सी स सिध्धान तता दर्शन दिया, जिसके आधार पर समविधान का निर्माण होना था। समविधान सभाने समविधान निर्माण में विभिन पहलूओं को गौर से देखने के लिए अनेक समीतिया नियुक्ति की, इसमें प्रारूप समीति, संग समीति, प्रांती समीधान समीत प्रारूप समिती ने संविधान का प्रारूप 21 फरवरी 1948 को अध्यक्ष के सामने पेश किया इस प्रारूप के संसोधन के लिए बहुत सारी टिप्रिणिया आई ऐसा नहीं हुआ कि एक बार आपने पेश कर लिया और वो पास होगे नहीं उसके साथ लगातर आलोशना है यह सारी चीज़े आती गई जिन पर विशे समिती के द्वारा विचार किया संसोधन के बाद संविधान के प्रारूप को 26 अक्टवर 1948 को संविधान सभार के अध्यक्ष के सामने रखा गया नवंबर 1948 से नवंबर 1950 के बीच उस पर फिर और विचार किया गया बार बार उस पर विचार किया गया प्रस्तावना सबसे बाद में स्विकार की गई 26 अवंबर 1950 को प्रस्ताव स्विकार हुआ और 284 सदस्यों ने इस पर हस्ताक्षर किये सम्विधान सभा में हम देखते हैं कि कॉंग्रेस का बहुमत था जिसमें नहरू, पटेल, आजाद ये बहुत महत्पुन जो हमारे स्वतनता संग्राम में भी जो नेतर तुए थे वो इसमें एहम भूमिका निभा रहे थे लेकिन सम्विधान सभा में डॉक्टर अंबेटकर, डॉक्टर राधा कृष्णन, प्रॉफिसर केटी साहा जैसे क्यार कॉंग्रेसी नेता भी थे सम्विधान सभा में हर एक पक्षपर गहन विचार विमर्स करने वो आम सहमतिपर निर्णे लेने का प्रयास किया गया किसी विशेश विचार को महत्व देने के बज़ाए उनको वर्यता दी गई जो भारत के लिए अनुकूल थे सम्विधान निर्माण ने सासन प्रणाली का मूल आधार उदारवादी और उद्देस समाजवादी रखे और गाधिवादी आदर्स नीती निर्देसक तत्व में शामिल किये गए तो इस तरीकी से हमारा जो सम्विधान है वो सम्विधान सभाग के जो सदस से है उनकी कड़ी महनत से और ऐसा नहीं हुआ कि कोई किसी बास से असाहमत नहीं रहा होगा असाहमतियां भी प्रकट की लोगों ने सुझाओ दिये आलोशनाय हुई उन पे फिर उसके बाद वो हमारा सम्विधान तयार हुआ तो इस तरीकी की प्रक्रियास में रही आरुशी जैसा कि मैमने काफी कुछ हमें जानकारी दे दी है सम्विधान की हम लोगों ने यात्रा जब सम्विधान शुरू हुआ कैसे सम्विधान के लिए हमारा जो सम्विधान सभा है इसका गठन कि प्रकार से किया जाएगा वहां से लेकर किस तरह से हमारा समविधान जो है 26 नवेंबर तक 1949 को वो तयार हुआ यह पूरी यात्रा हम लोगों ने अपने इस श्रंखला के माध्यम से आप लोगों के साथ साजा करने का प्रयास किया है और आज हम लोगों ने खास तोर पर जैसे कि इससे पहले हम लोगों ने क्रिप्स मिशन और कैबिनेट मिशन योजना इन सब पर हम लोगोंने बात कर ली थी और इसे कड़ी और आगे भढ़ाते हुए आज हम लोगों ने ये माउंट वेजन योजना और भारत साषान अधिनियम 1947 इस पर हम लोगों ने आज विस्तृत रुप से चर्चा की है और हमारी समविधान की सभी सदस्यों का जो योगदान है उसे हम लोगों ने आप लोगों तर पहुचाने का प्रयास किया है तो आज का जो व्याख्यान है या आज की जो हमारी बातचीत है उसमें आप देखेंगे कि जो महत्पूर्ण तारीके से हुआ उसको कई बात की जो कई बार ही होता है कि कौम्टिटिव एक्जैम में भी जो पूजी जाती है तो वो आपको इस तरीके से आपको समझने हाँ डेट्स का जो है वो आपको फाइदा पहुचा सकता है तो इसी के साथ हम लोग कुछ टाइं के बाद ये कर सकते हैं जैसे कि अब जल्द ही हमारी जो पहली बैठक की जो डेट है 9 दिसमबर तो हम लोग कोशिश करेंगे कि उस में जिसमें तरह की चीजें हुई थी पहली बैठक में उसे हम आप लोगों के समक्ष लेकर आपाएं तो बहुत-बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़े रहने के लिए धन्यवाद